हे एवरीवन, मैं हूँ गीता। वेलकम और welcome back to Musing mommy studio. Friends, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की video बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। वो किस लिए? आज हम अगेन DIY करने वाले हैं। आज हम नेचुरल से टोनर हम रेडी करेंगे, जिनके इंग्रेडिएंट आई होप सो कि आपके घर पे आपको इजीली मिल जाएंगे। तो चलिए आज का टोनर हम स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले तो अगर आप मेरे इस channel में नए हैं तो मेरे channel को लाइक शेयर और सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर देना। बेल आइकन रेड कलर का आपको नीचे दिख रहा होगा, उसको प्रेस कर देना, जिससे कि आपको मेरी videos इजीली मिल जाएंगी आने वाली नई नई, और मैं आप लोगों के साथ अच्छे अच्छे videos आगे लाती रहूंगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो टोनर हमारे स्किन के लिए एक बहुत ज़रूरी मेडिसिन है। ये मेडिसिन की तरह आपके स्किन के ऊपर वर्क करता है और हमारे डेली के जो skincare routine होता है वो इनकम्प्लीट हो जाता है अगर हम टोनर का यूज़ नहीं करते हैं। और हमारे Skincare के लिए बहुत ज़रूरी स्टेप होता है टोनर। और आप अपनी नेचुरल Beauty के लिए, नेचुरल Beauty को पाने के लिए अपना जो CTM करते हो, क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग करते हो, उसमें सबसे खास आपका स्टेप होता है टोनिंग का। तो टोनर आपके स्किन के लिए एक मेडिसिन का काम करती ही करती है। तो आज जो हम नेचुरल से टोनर बनाएंगे वो आपके स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाले हैं। आप इजीली घर पे उनको बना सकते हैं। तो आज हम नेचुरल से होममेड टोनर रेडी करेंगे, जिनको बनाना बहुत ही ईजी है। तो चलिए अपने टोनर को बनाना स्टार्ट करते हैं। Let's get started.
तो फ्रेंड्स, हम अपना आज का टोनर स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहले वाला टोनर है ये है हमारा sensitive skin के लिए। तो इसके लिए आपको क्या क्या लेना है, आपको कुकुम्बर जूस लेना है। तो जैसे हम मैंने ये क्या करा है, खीरे को कद्दूकस कर लिया है, इसको निचोड़ के और इसको हम छान लेंगे। तो आप घर पे इजीली कुकुम्बर जूस निकाल सकते हो। तो मैंने देखो जूस निकाल दिया है, मैं इसको अच्छे से छान लूँगी। बिल्कुल उसमें इसका जो जो भी छिलका है खीरे का वो नहीं आना चाहिए। तो इसको छान लेंगे हम। तो ये हमारा कुकुम्बर जूस रेडी हो चुका है। देन हमें अभी क्या करना है, इस कुकुम्बर जूस में हमें मिलाना है एलोवेरा जेल। तो ये कुकुम्बर जूस निकल चुका है, इसमें हम एलोवेरा जेल डालेंगे। आप घर का भी डाल सकते हो और आप मार्केट का भी डाल सकते हो, आपके पास जो अवेलेबल है आप वो डाल सकते हो। तो मैंने जितनी क्वांटिटी ली है इसमें मैं डालूंगी दो चम्मच एलोवेरा जेल डालूंगी। आप जितनी क्वांटिटी बनाते हो आप उस हिसाब से इसको आगे देख लेना। मैंने जैसे जितनी क्वांटिटी ली है ना, तो मैं इसमें दो चम्मच डालूंगी एलोवेरा जेल और इसको मिक्स कर लूँगी। मैंने पतंजलि की एलोवेरा जेल ली है, आपके पास जो अवेलेबल है आप वो ले सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके आपको क्या करना है, इसको आपको ना कोई भी स्प्रे बॉटल आपके पास घर पे पड़ी है, ठीक है, अगर आपके पास घर पे नहीं है तो आपको क्या करना है, मार्केट में मिल जाती है स्प्रे बॉटल, आपको उसमें इसको आप शिफ्ट मतलब उसमें डाल सकते हो उसको। और इसको ये देखो हमारा रेडी हो गया है। मेरे पास ये मैंने बॉटल मार्केट से ला रखी, मतलब मेरे पास थी पहले से पड़ी हुई, मार्केट से लेकर रखी हुई थी मैंने पहले से, तो उसमें मैं इसको ट्रांसफ़र कर दूँगी और इसको अपने फ्रिज में स्टोर कर दूँगी। आप इसको ठंडी जगह पे भी रख सकते हैं और इसको आप अपने फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। आप फ्रेश बना लीजिए घर का है, क्योंकि हमारा घर का टोनर है और स्किन के लिए कोई नुकसान नहीं करेगा, तो ये Sensitive skin के लिए स्पेशली टोनर है। देन आते हैं अपने ड्राई स्किन के लिए। तो ड्राई स्किन वालों के लिए अब हम टोनर को रेडी करेंगे। तो ड्राई स्किन के लिए भी हमें क्या लेना है, सात से आठ आपको तुलसी के पत्ते लेने हैं, हर किसी के घर पे मिल जाते हैं। तो तुलसी के पत्ते लेने हैं आपको, उसको अच्छे से वॉश कर लेना है। और उसके बाद क्या करना है, आपको एक कप लेना है। जैसे मैंने सात आठ पत्ते तुलसी के लिए ना, तो उसके लिए एक कप वाटर आपका इनफ है। तो एक कप आपको वाटर लेना है। उसको क्या करना है, आपको किसी भी आपको किसी भी बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर लेना है। पानी को एक कप अच्छे से बड़ा मग लेना है, मतलब जितना मैंने लिया है। और उसमें तुलसी का आपको पत्ते डाल देने हैं सात आठ। और उसके बाद उसको एकदम लो फ्लेम में आपको कम से कम पंद्रह मिनट के लिए लो लो फ्लेम में ही आप इसको बॉइल्ड होने देना, कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। तो देखिए पहले मैंने इसको हाई फ्लेम में करा था, फिर जैसे पानी गर्म हो गया मैंने इसको लो कर दिया है। तो लो फ्लेम में मैं पंद्रह मिनट के लिए इसको अच्छे से बॉइल्ड आने दूंगी। उसके बाद इसको ठंडा होने दूंगी। देन ड्रेन कर लेंगे हम इसको। ड्रेन करने के बाद ना आपको इसको ठंडा होने देना है, क्योंकि गर्म होगा ना ये, तो उसके बाद इसको भी क्या करना है आपको, ड्रेन करने के बाद आपको इसको भी किसी स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र कर लेना है ठंडा होने के बाद। और इसको भी आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। ये देखिए आप इसको भी फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं या सात आठ दिन तक आप इसको किसी ठंडी जगह पे रख के यूज़ कर सकते हैं। तो आप कोशिश करिए कि फ्रेश बनाइए, जब भी आप टोनर बनाएं तो फ्रेश बनाएं। देन आते हैं कॉम्बिनेशन स्किन के लिए। तो ये टोनर होने वाला है कॉम्बिनेशन स्किन के लिए। इसमें हमने लिया है क्यूकम्बर जूस, जैसे मैंने आपको बताया था हमने घर पे कैसे बनाना है। और उसके बाद इसमें डालूंगी मैं रोज़ वाटर। तो आप कोई भी रोज़ वाटर ले सकते हैं, घर का भी मार्केट का भी, आपके पास जो अवेलेबल है। तो मैंने इसमें दो चम्मच रोज़ वाटर डाल लिया है। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी एलोवेरा जेल। तो मैं इसमें जितनी मेरी क्वांटिटी है मतलब टोनर की, उस हिसाब से मैं इसमें एक चम्मच एलोवेरा जेल को डाल दूंगी और उसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो आप इसको ना अपने सात से आठ दिन के अकॉर्डिंग ही टोनर को बनाना होता है। आपको आप फ्रेश बनाओ और इसको ठंडी जगह पे रखो या फ्रिज में रख दो। बाहर रखोगे, गर्म जगह पे रखोगे तो ये ख़राब होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि हमारा घर का बनाया हुआ है। ये देखिए इसको भी हमने स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र कर दिया है। ये हमारा टोनर रेडी है, तो आप देख सकते हैं।
इसको जब भी यूज़ करो शेक करके ही हमेशा अपने फेस पे यूज़ करो। देन आते हैं अपने ऑयली स्किन के लिए। तो ऑयली स्किन वालों के लिए टोनर रेडी करेंगे हम। इसके लिए हमें क्या लेना है, एक मग हमने गरम सॉरी एक मग हमने लिया है पानी और उसमें हम डालेंगे एक चम्मच नीम पाउडर। आपके पास नीम पाउडर नहीं है तो आप आ, क्या कर सकते हैं, नीम के पत्ते भी डाल सकते हैं। तो कम से कम आपको दस पत्ते नीम के यूज़ करने हैं। तो मेरे पास अभी ये नीम का पाउडर पड़ा हुआ है तो मैं इसको डाल दूँगी एक मग में एक चम्मच। इसको मिक्स करके मैं इसको कम से कम 10 मिनट के लिए लो फ्लेम में इसको अच्छे से गर्म होने दूँगी। जब ये हो जाएगा, कम से कम 10 मिनट रखूँगी इसको लो फ्लेम में और 10 मिनट के बाद इसको अच्छे से छान लूँगी। छानने के बाद क्या करना है, इसको स्प्रे बॉटल में आप इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है, आपके जो ये होममेड जितने भी टोनर हम बना रहे हैं इसको आपको फ्रिज में रखना है और शेक करके यूज़ करना है, या फिर आपको क्या करना है, आपको हमेशा इसको ठंडी जगह पे रखना है। अगर आप फ्रिज पे नहीं रखते हो तो ठंडी जगह पे आप इसको रखो और हमेशा कोशिश करो कि आप आठ नौ दिन का टोनर बनाओ, देन अगेन फिर से आप नया टोनर अपना घर पे ही रेडी कर लो। तो देखो ये भी मैंने इसको अच्छे से ड्रेन करके बॉटल में रख लिया है। मैं सारे फ्रिज में स्टोर कर लूँगी और वन बाय वन अपना इसको यूज़ करती रहूँगी। तो आज के टोनर हमारे सारे के सारे आप देख सकते हैं रेडी हो चुके हैं। सारे होममेड हैं, कोई नुकसान नहीं करेंगे, आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हो। तो देख सकते हैं आप सारे टोनर हमारे रेडी हो गए हैं।
तो अब आते हैं अपने Benefits of Toner. तो सबसे पहले तो आपका टोनर क्या करता है, टोनर आपके एक्ने ब्रेकआउट्स को नहीं होने देता है और आपके स्किन को रिफ्रेशिंग रखता है और आपके फेस में मॉइस्चर को लॉक करने का काम करता है। आपकी जो स्किन में एक्सेस ऑयल होता है उसको रिमूव करता है, आपके पीएच लेवल को मेंटेन करता है, आपके ओपन पोर्स को ये मिनिमाइज करता है। तो आपने देखा ना टोनर कितना सारा वर्क करता है आपके स्किन के ऊपर, तभी तो आपकी स्किन एकदम नंबर वन लगती है। तो आप बोलोगे आप दिन में तीन से चार बार अपने फेस को वॉश करते हो, तीन से चार बार अगर अपने फेस को वॉश करते हो तो टोनर भी यूज़ कर लिया करो, मगर ध्यान रखना तीन से चार बार वो वाला टोनर नहीं यूज़ करना जिसमें अल्कोहल होगा, क्योंकि वो आपके स्किन के लिए हार्मफुल होता है, आपकी स्किन को डिहाइड्रेट करता है और साथ ही साथ आपको एक्ने ब्रेकआउट होने की ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम होने लग जाती है। तो जो आज हमने DIY toner करे हैं ये नेचुरल से टोनर है, आप इनको इजीली यूज़ कर सकते हो। तीन बार, चार बार, पांच बार, जितनी बार आपको यूज़ करना है, आपके स्किन के लिए बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होगा और आपको इसके अच्छे से अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये मेरे आज के DIY पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब कर दो, बार बार बोलना पड़ता है, आप करते नहीं हो, videos देख लेते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो तो सब्सक्राइब कर दो यार।
और साथ ही साथ नीचे रेड कलर का बेल आइकन होगा, उसको प्रेस कर देना, जिससे कि आपको मेरी आने वाली videos की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और मैं यूं ही आप लोगों के साथ अच्छे अच्छे videos लाती रहूंगी, अच्छे अच्छे DIYs लाती रहूंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग video के साथ, तब तक के लिए bye and thanks for watching, bye.